आज की जो प्रॉब्लम है वो बहुत लोगों को आती है अपने ऑफिस में। आपने इस तरह के लेटर पे, छुट्टी का लेटर हो चाहे किसी चीज़ का लेटर हो, इस पेन से sign हज़ारों बार किया होगा, लेकिन अगर मैं कहूँ आपको इस लेटर के ऊपर digital signature करने हैं अपने computer से, तो बहुत मुश्किल बात है। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, आइए मेरे साथ। सो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने एक ये लेटर टाइप किया है एम एस word में, और मुझे यहाँ पे अपना digital signature चाहिए। और ये सिर्फ एक जगह मुझे नहीं करना होता है, मुझे दिन में हज़ारों ऐसे लेटर्स होते हैं जहाँ पे मुझे sign करना होता है, डिजिटली उनको signature करना पड़ता है। तो अगर किसी चीज़ को डिजिटली sign करना हो तो आप स्क्रीन पे जाके तो sign करेंगे नहीं, आप तो sign करेंगे फिजिकली, यानी अपने हाथ से, तभी तो वो sign आपका sign माना जाएगा। तो कैसे एक प्रोफेशनल digital signature बनाते हैं और कैसे उसको अपने computer में इस तरह से सेव कर लेते हैं कि जब मन करे, जब आप जिस भी डॉक्यूमेंट पे sign करना चाहो उसमें कर सको। नमस्कार दोस्तों, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में, और इस चैनल पर हमेशा आपके लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आता रहता हूं। अगर आप नए हैं तो चैनल को subscribe करिए और ये जो बटन है इस पर आपको क्लिक करके subscribe करना है और बेल आइकन भी दबाना है ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहें। और अगर हमारे पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी के लिंक दिए गए हैं, जल्दी से जाइए और देख लीजिए, आपको बहुत ज्ञान की चीजें मिलने वाली है। तो digital signature बनाने का सबसे पहला तरीका तो यही है कि आपको किसी व्हाइट पेपर के ऊपर इस तरह से, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने अपने sign हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में sign करके मैंने इस पेपर के ऊपर रखे हैं। अब किसी भी तरह से ये जो पेपर है इसको आपको अपने computer तक पहुंचाना है, तो या तो आप इसे स्कैन कर लीजिए या अपने फोन से एक अच्छा सा फोटो ले लीजिए। तो मैं इसको स्कैन कर लेता हूं, मेरे पास स्कैनर है, अगर आपके पास कैमरा है तो आप उसका फोटो ले लीजिए, आप मोबाइल फोन से भी फोटो ले सकते हैं। तो मैं इसको स्कैन कर लेता हूं। तो यहाँ पे मैंने अपने स्कैनर की एप्लीकेशन ओपन कर रखी है। अब यहाँ पे मैं इमेज वाले सेक्शन पे जाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने इसको यहाँ पे ग्रे स्केल पे सेट किया हुआ है, कलर पे सेट नहीं किया है, ताकि जो signature है वो और भी अच्छा उभर के आए। तो मैंने यहाँ से ग्रे स्केल करके इसको स्कैन किया। यहाँ पे दोनों सिग्नेचर्स आ गए हैं, आप जो चाहें वो ले सकते हैं। तो, तो मैं आपको एक बार में ऐसा तरीका बता दूंगा कि जब आप चाहें हिंदी signature आ जाए और जब आप चाहें इंग्लिश signature आ जाए। तो मैंने दोनों को एक साथ में स्कैन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो signature है वो स्कैन होके आ गया है। अभी आप इसको सेव कर लीजिए, सेव। अभी आपको ओपन करना है एम एस word और यहाँ पे आपको इंसर्ट पे जाना है और वो जो पिक्चर अभी आपने स्कैन करी है उसको यहाँ पे लेके आना है। सो डाउनलोड सेक्शन में ये पिक्चर आ गई। तो अभी आप यहाँ पे देख रहे हो कि अभी मैंने दोनों सिग्नेचर्स ले लिए हैं, हिंदी भी ले लिया है, इंग्लिश भी ले लिया है। तो केवल एक signature में इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो इसका तरीका बहुत सिंपल है। यहाँ से सबसे पहले आ, हम इसका थोड़ा सा जो ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट है ना उसको सेट कर लेते हैं। करेक्शन पे हम जाके यहाँ पे अलग-अलग तरह के ऑप्शंस हमें मिलते हैं, हम वहाँ से करेक्शन कर लेंगे। तो शार्पन मैंने इसका 50% कर दिया है ताकि ये और ज़्यादा स्पष्ट दिखाई दे। सो, अब इसको हम करेंगे क्रॉप। यहाँ से कुछ इस तरह से। एंड अभी मेरे को केवल हिंदी वाला signature चाहिए तो मैं इसको क्रॉप करके हिंदी signature पे सेट कर लेता हूँ। तो ये signature मेरा यहाँ पे आ गया। अब इसके नीचे मैं लिख दूंगा Abhimanyu Bhardwaj, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप डेजिग्नेशन लिखना चाहो तो वो भी लिख सकते हो। सो ये यहाँ पे हमने सारी चीज़ें कर दी हैं। अब इसको सिंपली क्या करना है, इसको हमें digital तौर पे सेव रखना है, यानी जब भी हम नई फाइल में भी इस signature को लगाएं तो ये बड़े आराम से आ जाए। और इसको करने के लिए हम यूज़ करेंगे एम एस word के एक बहुत पावरफुल टूल ऑटो टेक्स्ट का। ऑटो टेक्स्ट के एक वीडियो मैंने बहुत पहले बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर वो लंबे लंबे जो वर्ड्स हैं वो बार बार टाइप करने होते हैं तो आप ऑटो टेक्स्ट का यूज़ करें। ऑटो टेक्स्ट क्या करता है कि बहुत किसी भी एक बड़े word का एक या किसी भी चीज़ का या पैराग्राफ का एक छोटा शॉर्टकट बना देता है। जैसे आप टाइप करेंगे एम एस word में सो आपको सजेशन मिलेगा और आप एंटर करके उसे वहाँ पर डिस्प्ले कर सकते हैं। सो ऑटो टेक्स्ट का हम यूज़ करने वाले हैं यहीं पर। सो कैसे करेंगे, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। सो यहाँ पे जो भी चीज़ आपको ऑटो टेक्स्ट में ऐड करानी है सो उसको पूरा सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद आप चले जाइए क्विक पार्ट्स में। ये आपको इंसर्ट मेन्यू में दिखाई देगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑटो टेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपको यहाँ पे save selection to auto text gallery पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ऊपर आपको नाम देना है। सो मैं यहाँ पे, क्योंकि मेरा पहला जो signature है हिंदी का है, मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ हिंदी एस। सिर्फ आपको यही लिखना है। इसके बाद आपको इसे ओके कर देना है। अब यहाँ पे मैं दूसरा signature ऐड करने वाला हूँ इंग्लिश का, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा और इसको दोबारा से क्रॉप वाले ऑप्शन में जाऊँगा, क्योंकि वो जो इमेज थी वो अभी भी हमारे पास में है जो हमने यहाँ पे इंसर्ट कराई थी। तो पिक्चर फॉर्मेट टूल इस इमेज को सेलेक्ट करते ही यहाँ रिबन में आ जाएगा। इसके बाद आपको जाना है क्रॉप के ऑप्शन पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है और आप देखेंगे यहाँ पे नीचे आपको वो जो आपका इंग्लिश वाला signature था वो भी दिखाई दे जाएगा। तो इसको ऊपर उठा के आपको स्क्रॉल करना है, जहाँ भी आप अपने signature को सेट करना चाहते कर दीजिए। क्रॉप को और थोड़ा सा छोटा कर दीजिए एंड ओके। अब आपके यहाँ पे इंग्लिश signature है वो भी आ गया है। अब दोबारा से हम इसको सेलेक्ट करेंगे और दोबारा से हम जाएंगे इंसर्ट के ऑप्शन पे और यहाँ पे आप जाएंगे क्विक पार्ट्स पे। अब ऑटो टेक्स्ट में आपको पुराना वाला signature तो दिख रहा होगा, ये नए वाले signature को भी आपको यहाँ पे save selection to auto text gallery पे क्लिक करके सेव कर देना है। सो यहाँ पे मैं इसको सेव करता हूँ। इसका जो मैं शॉर्टकट बनाता हूँ वो बनाता हूँ ई एन जी, ठीक है, और एस, एस माने signature. सो ये हो गया इसका शॉर्टकट या नेम। अब इसके बाद हम इसे ओके करते हैं। अब मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ और अब मैं आपको signature लगा के बताता हूँ। तो signature को यहाँ पे लगाने के लिए हमें कुछ नहीं करना, वो शॉर्टकट टाइप करना है हिंदी, और जैसे आप हिंदी टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा enter press to insert. So ये समझ गया कि हमने हिंदी नाम से कोई यहाँ पे ऑटो टेक्स्ट लगाया हुआ है। थोड़ा सा आप एस भी लिख देंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आपने एक जैसे बहुत सारे नाम लिख रखे हैं तो आपको पूरा लिखना ज़रूरी है। और एंटर करते ही आपका हिंदी वाला signature है वो आ जाएगा। इसके बाद में जैसे आप ई एन जी लिखेंगे और एस लिखेंगे तो यहाँ पे भी आपके सामने सजेशन आएगा कि press enter to insert. So then जब भी आप एंटर प्रेस करेंगे तो वो इंसर्ट हो जाएगा। बहुत छोटा सा हमने यहाँ पे एक शॉर्टकट उसका बनाया हुआ है और ये कितनी भी बार आप कर सकते हैं, कितनी भी बार आप यहाँ पे हिंदी लिख के एंटर जब दबाएंगे तो आपका जो हिंदी वाला signature है वो आ जाएगा। देखिए, ये देखिए इस तरह से पूरा का पूरा जितना आपने सेलेक्ट किया था। तो इस तरह से आप अपने एम एस word के डॉक्यूमेंट में हिंदी और इंग्लिश के बहुत सारे सिग्नेचर्स ऐड करा सकते हैं और digital signatures कर सकते हैं। सो, देखा आपने, कुछ भी सीखना कभी बेकार नहीं जाता है, कहीं ना कहीं आपको इसकी ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। और अगर आप भी घर बैठे computer कोर्स करना चाहते हैं और पाना चाहते हैं I S O certified इस तरह का सर्टिफिकेट जिस पे भी नीचे digital signature हो रहे हैं, तो आपको जाना है वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के लिंक पे, जिससे आप पहुंचेंगे पीसी स्किल वेबसाइट पर। यहाँ पर हमने ढेरों प्रोफेशनल कोर्सेज बनाए हैं जहां से आप घर बैठे कर सकते हैं D C A course, M S Office course, M S Excel course, Photoshop, Corel Draw जैसे बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज, वो भी हिंदी भाषा में। और अगर आप चाहते हैं कि ऑनलाइन कोर्स न करके घर पे ही मुझे पेन ड्राइव मिल जाए जिससे मैं ऑफलाइन बिना इंटरनेट के सारे जो वीडियोज़ हैं वो देख सकूं, घर बैठे कोर्स कर सकूं, तो वो ऑप्शन भी उपलब्ध है। आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करिए, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी।
आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहूँगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उससे मुझे पता चलता है कि आप इस चैनल को कितना सपोर्ट करते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो वो भी आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ज़्यादातर कमेंट्स के रिप्लाई करूं। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।